प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे और अच्छे ढंग से आप अपना पढ़ाई कर रहे होंगे। चलिए बात करते हैं आज की क्लास का। तो पिछले दो क्लास में हमने आपको Compound Interest का पूरा जानकारी दिया, Compound Interest है क्या, Compound Interest कैसे काम करता है, और उसके बाद हमने टॉपिक फर्स्ट यानी पहला टॉपिक का चौदह सवाल आपके समक्ष क्लियर करवा दिया था। हम लोग आज के क्लास में उससे आगे के प्रश्नों को देखेंगे, यानी टॉपिक नंबर फर्स्ट के पंद्रह नंबर सवाल से हम लोग आगे बढ़ेंगे। चलिए आइए देखिए पंद्रह नंबर सवाल क्या कहता है। कहता है किस दर प्रतिशत पर छह सौ पच्चीस रुपया का दो साल में चक्रवृद्धि ब्याज से मिश्रधन जो है वह छह सौ छिहत्तर रुपया हो जाएगा। आपसे दर पूछा है। चलिए पहले प्रोसेस से ही आपको दिखाते हैं। हाँ ध्यान दीजिएगा, मान लेते हैं पहले प्रोसेस, मान लेते हैं कि माना दर बराबर आर प्रतिशत वार्षिक। जी हाँ, हमने मान लिया दर बराबर आर प्रतिशत वार्षिक। जी हाँ, आर प्रतिशत। अच्छा, अब एक बात सुनो, जैसे अगर दर के बारे में नहीं कुछ दिया है, वार्षिक है कि छमाही है कि तिमाही है, तो समझिए वार्षिक का ही बात किया गया है। अगर तिमाही बोलेगा तो तिमाही लिखा होगा प्रश्न में, छमाही कहेगा तो छमाही लिखा होगा। इस सब बात पर अब ध्यान रखना। चलिए दर को हमने मान लिया, प्रिंसिपल कितना छह सौ पच्चीस रुपया। चलिए प्रिंसिपल कितना है छह सौ पच्चीस रुपया अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। अच्छा अमाउंट एक्चुअली आपको क्या बताए थे, अमाउंट बराबर P into one plus R बटा हंड्रेड है ना। अच्छा समय कितना वर्ष का बात किया गया, दो साल का। राशि कितना हो जाता है, राशि हो जाता है छह सौ छिहत्तर। हो जाने का बात करें, बन जाने का बात करें, बात एक्चुअली मिश्रधन का हुआ करता है, अमाउंट का हुआ करता है। चलिए अब यहां से जो है सकी कैलकुलेट कर लेते हैं आगे। तो यह हो जाएगा आपका वन प्लस में आर बटा हंड्रेड है ना, अब पर पावर दो। अच्छा यह कितना हो गया आपका, यह हो गया छह सौ छिहत्तर बटा छह सौ कितना हो गया आपका पच्चीस। आराम से बात को समझिए, प्रोसेस भी सिखाएंगे, टेक्निक भी सिखाएंगे, जिससे आप सेकेंडों में प्रश्न को सोल्व कर लो, है ना। अब देखिए इधर का स्क्वायर जाकर के स्क्वायर रूट हो जाएगा, ठीक है। तो यह हो जाएगा वन प्लस में आर बटा हंड्रेड। अच्छा स्क्वायर रूट करोगे तो यह किसका स्क्वायर है, छब्बीस का, इसका स्क्वायर रूट कितना हो जाएगा पच्चीस। ध्यान दीजिएगा। अब देखो, अब उधर देखिए, ध्यान दीजिएगा आराम से, एक घटा लेंगे तो आर बट्टा हंड्रेड बराबर क्या हो जाएगा, आप एक घटाओगे तो एक बट्टा पच्चीस, है ना। चलिए पच्चीस से इसको चार बार में काट लीजिए, यानी जो आपका रेट निकल करके आ जाएगा वह रेट क्या निकल करके आ जाएगा, चार प्रतिशत एनम। जी हाँ, चार प्रतिशत वार्षिक। ऑप्शन कौन सा करोगे आप, ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा मेरे भाई। क्या उत्तर हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अब बात रहा एग्जाम का कि एग्जाम में सर इसको और सुविधापूर्वक हम कैसे बनाएंगे, है ना, तो उसका भी तरकीब आपको सिखाते हैं। अब देखिए कैसे सुविधापूर्वक बनाएंगे। अच्छा क्या दिया है यह सोचो, क्या कहता है प्रश्न, कहता है किस दर प्रतिशत पर 625 रुपया का दो साल में चक्रवृद्धि ब्याज से मिश्रधन जो है छह सौ छिहत्तर रुपया हो जाएगा। जी हाँ, अच्छा दो साल के बाद, दो साल के बाद जो है चक्रवृद्धि ब्याज से मिश्रधन जो है वह छह सौ छिहत्तर रुपया, यानी मूलधन है और दो साल के बाद मिश्रधन दिया गया है। अच्छा मूलधन कितना है 625, जी हाँ, और मिश्रधन कितना है आपका, यह हो गया आपका छह सौ छिहत्तर। अच्छा दो साल का दिया गया मिश्रधन। अब एक बात समझिए, यह दो साल का, यह दो साल का मल्टीप्लाइंग फैक्टर है। अब इसको एक साल का मल्टीप्लाइंग फैक्टर निकालने के लिए आप जानते हो कि चक्रवृद्धि ब्याज का धन होता है वह गुणोत्तर श्रेणी में हुआ करता है, तो यह दो साल का मल्टीप्लाइंग फैक्टर है। एक साल का मल्टीप्लाइंग फैक्टर निकालने के लिए क्या करेंगे, इसका स्क्वायर रूट निकाल लेंगे। जी हाँ, इसका स्क्वायर रूट निकाल लीजिए, तो यह क्या हो जाएगा, छह सौ छिहत्तर का कितना हो जाएगा आपका छब्बीस, और 625 का कितना हो जाएगा आपका 25। यह हो गया प्रिंसिपल और अमाउंट का। दो साल का मल्टीप्लाइंग फैक्टर गिवन किया गया था हमको, एक साल का निकालने के लिए हमने स्क्वायर रूट कर लिया इसका। चलिए तो प्रिंसिपल और अमाउंट का रेशियो आ गया, यही तो है प्रिंसिपल और अमाउंट का रेशियो। जी हाँ, प्रिंसिपल और अमाउंट का रेशियो आ गया। जी हाँ, अमाउंट और प्रिंसिपल का रेशियो आ गया आपका। यह देखिए, अब देखो 25 यूनिट प्रिंसिपल है, 26 यूनिट अमाउंट है, यानी इंटरेस्ट कितना एक, यानी एक जो है 25 का कितना प्रतिशत, यही तो है, निकाल लीजिए। चलिए 25 से काट लीजिए चार बार में, यानी रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना हो जाएगा आपका चार प्रतिशत हो जाएगा। ऐसे सोच सकते हो, यानी 25 रुपया मूलधन, 26 रुपया मिश्रधन, यानी एक रुपया ब्याज है। किसका ब्याज है, 25 रुपया का एक साल में। जी हाँ, चलिए रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना आ गया आपका चार प्रतिशत हो जाएगा। तो ऐसे प्रश्नों को आप बना सकते थे। चलिए आगे आ जाइए अगले सवाल की ओर, प्रश्न संख्या सोलह। कहता यदि तीस हजार का सात प्रतिशत वार्षिक दर से, ध्यान दीजिएगा आराम से बात को, है ना, कहता एक निश्चित समय का चक्रवृद्धि ब्याज चार हजार तीन सौ सैंतालीस रुपया है, तो अनिश्चित समय क्या है। चलिए समय पूछा गया, मान लेते हैं, माना समय बराबर, समय बराबर एन वर्ष। देखिए एग्जाम में सब लिखने की आवश्यकता नहीं, हम दोनों बात को लेकर चलते हैं कि आपको सीखना है तो प्रोसेस से चलिए, और एग्जाम में जल्दी बनाना है तो वह भी बात आपको बतलाते हैं। प्रिंसिपल कितना है आपका तीस हजार, नहीं प्रिंसिपल हो गया आपका तीस हजार, हाँ ध्यान दीजिएगा। अच्छा प्रिंसिपल तीस हजार, अमाउंट क्या हो जाएगा, तो P into one plus rate कितना हो गया आपका, रेट हो गया सात प्रतिशत वार्षिक, जी हाँ सात बटा हंड्रेड, समय कितना हो गया आपका एन वर्ष। अच्छा इसका ब्याज कितना है चार हजार तीन सौ सैतालीस, तीन सौ सैंतालीस। तो अमाउंट निकालने के लिए क्या करेंगे, प्रिंसिपल में ब्याज को जोड़ेंगे, तो तीस हजार में चार हजार तीन सौ सैंतालीस जोड़ लीजिए, तो यह हो जाएगा चौंतीस हजार, है ना, तीन सौ सैंतालीस। क्या हो जाएगा चौंतीस हजार तीन सौ सैंतालीस। अब देखिए तीन से काटेंगे तो कितना बार में कटेगा, यह कट जाएगा दस हजार बार में। अब तीन से इसको काट लीजिए, तीन से एक बार में, तीन से एक बार में, जी हाँ तीन चौके बारह, फिर देख लीजिए कितना हो जाएगा, तीन चौके बारह एक, फिर तीन चौके बारह तीन नमा कितना हो गया आपका सत्ताईस। ध्यान दीजिएगा, तो इधर आप देखोगे तो यह हो जाएगा आपका एक सौ सात बटा सौ, है ना, एक सौ सात बटा सौ पर पावर एन बराबर में। अच्छा इसका अगर नहीं भी याद है तो कोई दिक्कत नहीं, दस हजार जो है है ना, सौ पर कितना पावर रखने के बाद आपको मिलेगा, तो कहोगे सर दो पावर, यानी कहने का मतलब है इसको आप लिख सकते हैं एक सौ सात का होल स्क्वायर, जबकि दस हजार को लिखेंगे सौ का होल स्क्वायर। चलिए बेस इक्वल है, पावर को कंपेयर कर लेंगे, यानी एन बराबर कितना हो जाएगा आपका दो वर्ष हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एन बराबर हो जाएगा आपका दो वर्ष। क्या हो जाएगा आपका, एन बराबर हो जाएगा आपका दो वर्ष। कौन सा उत्तर करोगे आप, ऑप्शन नंबर ए जो है वो आपका बिल्कुल ही राइट जवाब है, कहीं कोई परेशानी का बात ही नहीं है, बहुत ही आसान सा सवाल होता है, थोड़ा सा आप होशियारी बरत करके प्रश्न को बनाइए, हाँ बिल्कुल आसान हो जाएगा। चलिए अगले सवाल की ओर आइए। देखिए अगला सवाल क्या कहता है, कहता है किस वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज दर पर तीन हजार रुपया तीन वर्षों में तीन हजार नौ सौ तिरानवे रुपया जो है हो जाएगा। जी यही बात दिया गया ना। चलिए तो रेट आपसे पूछा, रेट को आर प्रतिशत वार्षिक मान लेते हैं, मान लेते हैं, माना दर बराबर किस वार्षिक दर प्रतिशत पर, दर बराबर आर प्रतिशत एनम, यानी आर प्रतिशत वार्षिक। अच्छा प्रिंसिपल कितना दिया है, प्रिंसिपल दिया गया तीन हजार, कितना दिया गया तीन हजार, जी हाँ, तो ये हो जाएगा आपका तीन हजार इंटू वन प्लस are बट्टा हंड्रेड, है ना। समय कितना बोला तीन। अच्छा अमाउंट कितना हो जाता है, यह हो जाता तीन हजार नौ सौ तिरानवे, जी हाँ। अब देखिए इसको तीन से काटिए तो यह कट जाएगा आपका एक हजार बार में तीन से काटेंगे तो एक तीन ते, यानी तेरह सौ कितना हो जाएगा आपका इकतीस, जी हाँ तेरह सौ इकतीस बार में कट गया। अब देखो आप यहां से लिख सकते हो इसको ऐसे वन प्लस are बटा हंड्रेड, है ना, अब पर पावर में तीन, तेरह सौ इकतीस को क्या लिखेंगे ग्यारह का क्यूब और एक हजार को दस का क्यूब, जी हाँ। चलिए बेस इक्वल है पावर, आपका पावर इक्वल है, बेस को कंपेयर करेंगे, यानी वन प्लस are बट्टा हंड्रेड बराबर में हो गया ग्यारह बट्टा कितना हो गया आपका दस। अब देखो यह हो गया आर बट्टा हंड्रेड बराबर एक घटा लेंगे तो यह हो जाएगा एक बट्टा दस, दस से एक जीरो काट करके हटा लीजिए, यानी रेट क्या निकल करके आ जाएगा आपका, रेट हो जाएगा दस प्रतिशत वार्षिक, दस प्रतिशत एनम। आपका उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। यह तो बिल्कुल ही प्रोसेस था मेरे भाई। अब चलते हैं इसको आराम से कैसे जो है किस टेक्निक के माध्यम से इस प्रश्न को सुविधापूर्वक सोल्व करेंगे, थोड़ा इस बात को आप समझ लो। अच्छा एक बात सोचो, कहता किस वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज दर पर तीन हजार रुपया तीन वर्षों में उनचालीस सौ तिरानवे रुपया हो जाएगा। अच्छा <clears throat> यानी प्रिंसिपल कितना दिया है आपको, प्रिंसिपल दिया है आपको तीन हजार, और जबकि अमाउंट आपको कितना गिवन किया गया है, यह उनचालीस सौ तिरानवे गिवन किया गया है तीन साल का, यानी तीन साल का यह जो है यह फैक्टर है नहीं, तीन साल का यह मल्टीप्लाइंग फैक्टर है, तो एक साल का मल्टीप्लाइंग फैक्टर निकालने के लिए हम क्या करेंगे, तो एक साल का मल्टीप्लाइंग फैक्टर निकालने के लिए इसका क्यूब रूट निकालेंगे। क्या निकालेंगे, इसका क्यूब रूट निकालेंगे। देखिए यही सब बात को समझना है। जैसे तीन, आप जानते हो कि यह जो जीपी में होता है, इसका जो अमाउंट होता है जीपी में होता है, तो तीन साल का मिश्रण है, यानी यह तीन साल का आपका मल्टीप्लाइंग फैक्टर है, तो एक साल का निकालने के लिए इसका क्यूब रूट कर लीजिए, है ना। चलिए यहां से देखिए, तो इसको तीन बार में पहले काटिए, तो यहां मिलेगा आपका एक हजार और यहां मिलेगा क्या आपको मिलेगा तेरह सौ, क्या मिल गया आपको इकतीस, तेरह सौ इकतीस का क्यूब रूट कितना हो जाएगा आपका, यह हो जाएगा आपका कितना ग्यारह, जी हाँ ग्यारह का क्यूब होता है तेरह सौ इकतीस, जी हाँ। और एक हजार का क्या हो जाएगा आपका, एक हजार का हो जाएगा दस। चलिए एक साल का मल्टीप्लाइंग फैक्टर आ गया। सोचो दस रुपया पर दस रुपया ग्यारह रुपया हो जाता है, यानी दस रुपया पर एक रुपया ब्याज, यानी एक जो है दस का कितना प्रतिशत है खुद सोच लीजिए, यानी रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना आ जाएगा आपका, रेट ऑफ इंटरेस्ट आ जाएगा आपका दस प्रतिशत। कितना आ जाएगा रेट ऑफ इंटरेस्ट, दस प्रतिशत, यानी एक रुपया ब्याज है दस रुपया का एक साल में, जी हाँ दस प्रतिशत रेट ऑफ इंटरेस्ट हो जाएगा। तो ऐसे भी प्रश्न को बना सकते हैं, ऐसे भी बना सकते हैं, कहीं कोई दिक्कत का बात नहीं है। चलिए अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। कहता दस प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर पर दो हजार रुपया कितने वर्ष में चौबीस सौ बीस रुपया हो जाएगा, यही बात है ना। देखिए दो हजार रुपया कितने वर्षों में चौबीस सौ बीस रुपया हो जाएगा। अब देखिए इसको अगर सुविधापूर्वक ऐसे अगर सोचना चाहते हैं, जैसे दो हजार रुपया कितने वर्षों में चौबीस सौ बीस रुपया हो जाएगा। अब देखिए तो दो हजार रुपया कितने वर्षों में जो है चौबीस सौ बीस रुपया हो जाएगा। अब देखिए चौबीस सौ बीस रुपया हो जाएगा। अच्छा समय नहीं मालूम है, समय ही निकालना है, तब थोड़ा सा यहां पर पावर का खेला समझेंगे। अब देखिए यह दो यहां से कॉमन कर लीजिए, तो यहां क्या बच जाएगा आपका सौ, और यहां क्या बच जाएगा आपका, यह बच जाएगा आपका एक सौ इक्कीस। अब खुद सोचिए ना, इसका स्क्वायर रूट करें कि क्यूब रूट निकालें, है ना, ताकि रेट आपको दस प्रतिशत मिल जाए। अगर स्क्वायर रूट कर रहे हो आप, ठीक है, अगर आप स्क्वायर रूट कर रहे हो, समझिए बात को, तो यहां मिलेगा ग्यारह बटा क्या मिलेगा आपको दस, यानी एक जो है दस का कितना प्रतिशत है, दस प्रतिशत। तो यहां से रेट आपको दस प्रतिशत वार्षिक मिल जा रहा है। तो अभी समय पूछा गया, आपने क्या किया, स्क्वायर रूट किया, यानी मामला कितना साल का है, मामला दो साल का, यानी दो साल का मल्टीप्लाइंग फैक्टर है। समय कितना हो जाएगा आपका दो वर्ष, कितना हो जाएगा दो वर्ष। तो यहां देखिए, यहां थोड़ा सा आपको ध्यानपूर्वक काम करना होगा, है ना, कि हम स्क्वायर रूट निकाले कि क्यूब रूट निकाले कि फोर्थ रूट निकाले, है ना, ताकि रेट हमको दस प्रतिशत मिल जाए। घबराने की कोई बात नहीं है, आप समय को एन वर्ष मान करके प्रश्न को सुविधापूर्वक बना सकते हैं, है ना। चलिए प्रिंसिपल कितना है आपका, प्रिंसिपल हो गया आपका दो हजार, ध्यान दीजिएगा, इंटू वन प्लस रेट हो गया आपका दस बट्टा हंड्रेड, राशि कितना हो जाता है, समय को एन वर्ष मान लेते हैं, राशि हो जाता है चौबीस सौ कितना आपका, यह हो जाता है आपका बीस। चलिए ध्यान दीजिएगा, यहां से दो निकालेंगे, यहां हो जाएगा सौ और यहाँ कितना हो जाएगा आपका 121 हो जाएगा, तो यह हो जाएगा आपका ग्यारह बटा दस, है ना, समझिएगा बात को, पर पावर एन बराबर यह हो जाएगा ग्यारह बटा दस का क्या हो जाएगा आपका होल स्क्वायर। देखिए बेस इक्वल है, पावर को कंपेयर करेंगे, यानी एन बराबर कितना हो जाएगा आपका दो वर्ष हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एन बराबर दो वर्ष आपका उत्तर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, दो वर्ष आपका एन बराबर उत्तर हो जाएगा। समय पूछा गया था, समय हो जाएगा आपका दो वर्ष। चलिए यहां तक अगर किन्हीं को दिक्कत हो रहा है तो बताइए। चलिए अगले सवाल की ओर आते हैं। कहता वो मूलधन क्या है जिसका 10 प्रतिशत वार्षिक दर से दूसरे वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज जो है वह एक सौ बत्तीस रुपया है। समझ रहे बात को, दूसरे साल का चक्रवृद्धि ब्याज एक सौ बत्तीस है। अब देखिए इसको अगर जहां तक बनाने का सवाल है, मूलधन को पी मान लेते हैं, है ना। अच्छा दूसरे वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज रेट आप दस प्रतिशत दिया गया, तो दो साल का मिश्रधन क्या लिखोगे, तो लिखोगे P into one plus R बट्टा हंड्रेड पर पावर कितना दो। अब इसमें एक साल के मिश्रधन को घटाइए, P into one plus R बट्टा हंड्रेड है ना, पर पावर वन। अच्छा दूसरा साल का चक्रवृद्धि ब्याज कितना दे रखा है प्रश्न के हिसाब से, एक सौ बत्तीस रुपया दे रखा है। कितना दे रखा है, एक सौ बत्तीस। अब सोचो हम ऐसा क्या कर दिए कि एक सौ बत्तीस के बराबर कर दिए, एक सौ बत्तीस दूसरा साल का चक्रवृद्धि ब्याज दिया गया, तो हम क्या किए, दो साल का मिश्रधन निकाल लिए। क्या किए, दो साल का मिश्रधन निकाल लिए। अच्छा दो साल का मिश्रधन क्या हो जाएगा amount, P into one plus R बटा हंड्रेड पर पावर दो, और एक साल का P into one plus R बटा हंड्रेड पर पावर एक। अब एक बात सोचिए, दो साल के मिश्रधन में जब हम एक साल के मिश्रधन को घटा लेंगे तो दूसरा साल का ब्याज बचेगा कि नहीं बचेगा। जैसे दो साल का मिश्रधन का बात करें तो उसमें मूलधन होगा पहला साल का ब्याज, दूसरा साल का ब्याज, जबकि एक साल का मिश्रधन घटाएंगे तो मूलधन घट जाएगा, पहला साल का ब्याज घट जाएगा, तो बचेगा दूसरा साल का ब्याज जो एक सौ बत्तीस के रूप में है। यही तो कहानी है। चलिए यह क्या हो जाएगा आपका P इंटू, यह हो गया आपका P into ग्यारह बट्टा दस का होल स्क्वायर माइनस में यह हो गया P into ग्यारह बट्टा दस बराबर में क्या हो गया आपका एक सौ बत्तीस। जी हाँ, चलिए अब यहां से कॉमन कर लीजिए, P गुना ग्यारह बट्टा दस कॉमन करते हैं तो क्या बचेगा, आप खुद सोच करके देखो। तो यहां पर अगर आप ग्यारह बट्टा दस कॉमन करोगे तो बचेगा ग्यारह बट्टा दस, यहां बचेगा एक, तो एक घटाएंगे यानी एक बट्टा दस बराबर में कितना हो गया आपका एक सौ बत्तीस। ग्यारह से काट लीजिए कितना बार में, बारह बार में, यानी आपका प्रिंसिपल कितना हो जाएगा, तो प्रिंसिपल हो जाएगा आपका बारह सौ रुपया हो जाएगा। कितना हो जाएगा, बारह सौ रुपया। उत्तर क्या करोगे आप, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। तो ऐसे तो हमने क्या किया कि दो साल के मिश्रधन में एक साल के मिश्रधन को घटा लिया, दूसरा साल का ब्याज बच गया है ना, और जो राशि दिया गया तो उसको बराबर करके हम पी का मान निकाल लिए। अब इसको और सुविधापूर्वक देखिए कैसे बनाते हैं, देखिए बात को समझिए।
अच्छा प्रिंसिपल को हम मान लेते हैं अपने हिसाब से, क्या मान लेते हैं, सौ। रेट ऑफ इंटरेस्ट दस परसेंट है, बताइए पहला साल का ब्याज कितना होगा, सौ का दस, दस बढ़ करके राशि कितना हो जाएगा, एक सौ दस। ब्याज का ऐसा प्रक्रिया है compound interest जिसमें अमाउंट है जब प्रिंसिपल का काम करना शुरू करता है, अगला साल के लिए मूलधन का काम एक सौ दस करेगा, एक सौ दस का दस कितना हो जाएगा, दस परसेंट, तो यह हो जाएगा ग्यारह। जी हाँ। अच्छा दूसरा साल का केवल केवल दूसरा साल का ब्याज एक सौ बत्तीस है, केवल दूसरा साल का ब्याज मेरे हिसाब से कितना यूनिट है, ग्यारह। प्रिंसिपल पूछा, प्रिंसिपल कितना यूनिट है आपका, सौ यूनिट। जी हाँ, चलिए ग्यारह से काट लीजिए, ग्यारह से कितना बार में, बारह बार में आपका रिजल्ट कितना हो जाएगा, तो कहोगे बारह सौ रुपया हो जाएगा सर। क्या हो जाएगा, बारह सौ रुपया आपका प्रिंसिपल हो जाएगा। कितना, बारह सौ रुपया। तो आराम से ऐसे भी प्रश्न को बना सकते हैं। देखिए सोचने सोचने का बात है, आराम से हम प्रश्न को सुविधापूर्वक सोल्व कर लेते हैं, कहीं कोई तकलीफ का बात नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवालों की ओर। कहता किस राशि पर 10 प्रतिशत वार्षिक दर से तीसरे वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज बहत्तर रुपया साठ पैसा। यहां भी वैसे ही कर सकते हो, यहां तीसरा साल का चक्रवृद्धि ब्याज दिया है तो तीन साल के मिश्रधन में आप दो साल के मिश्रधन को घटा लीजिए, उत्तर आ जाएगा प्रिंसिपल पी का मान। चलिए, और नहीं तो प्रिंसिपल को सौ मान लो, रेट ऑफ इंटरेस्ट दस परसेंट, पहला साल का ब्याज सौ का दस कितना हो जाएगा दस, बढ़कर कितना राशि हो गया एक सौ दस, एक सौ दस का दस यानी कितना हो जाएगा ग्यारह। अब मिश्रधन कितना हो जाएगा दो साल के बाद एक सौ इक्कीस। अगला साल के लिए जो है मूलधन का काम जो है क्या करेगा एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस का दस कितना हो जाएगा दस परसेंट, ये हो जाएगा बारह दशमलव एक। और तीसरा केवल और केवल तीसरा साल का ब्याज दे रखा है बहत्तर रुपया साठ पैसा, केवल और केवल तीसरा साल का ब्याज है बहत्तर रुपया साठ पैसा, जो बारह दशमलव एक यूनिट का मान है। प्रिंसिपल पूछा है सौ यूनिट का मान आपको बताना है। चलिए इसको काट लीजिए छह बार में, यानी छह गुना सौ कितना हो जाएगा आपका, यह हो जाएगा छह सौ रुपया। क्या हो जाएगा छह सौ रुपया। जी हाँ, ऑप्शन कौन सा करोगे आप, ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा। हाँ, यहां भी आप प्रश्न को ऐसे बना सकते थे कि तीन साल के मिश्रधन में आप दो साल का मिश्रधन घटा लेते, तीसरा साल का ब्याज बचता, प्रश्न के हिसाब से दोनों के मान को बराबर करके पी का मान निकाल लिया जाता। पहला टॉपिक हो गया आपका समाप्त। चलते हैं टॉपिक नंबर दो में। जी हाँ, अच्छा दो नंबर टॉपिक बहुत ही आसान सा टॉपिक है, समझने समझने का बात है। जब आप compound interest के समझ compound interest को समझ रहे हो तो हर प्रश्न आपके लिए आसान है। जी हाँ, इक्कीस नंबर सवाल कहता कोई धन चक्रवृद्धि ब्याज पर, आराम से बात को समझिए, कोई धन चक्रवृद्धि ब्याज पर है ना, कहता दो वर्ष में अट्ठासी सौ बीस, तीन वर्ष में बिरानवे सौ इकसठ रुपया हो जाता है, मूलधन पूछा है। अब देखिए ना, एक सिंपल सा बात, यहीं से आप बात को समझ करके देखिए। अच्छा दो साल में अट्ठासी सौ बीस, तीन साल में बिरानवे सौ इकसठ। अच्छा बताइए तीसरा साल के लिए मूलधन का काम कौन करेगा, तो कहोगे सर अट्ठासी सौ बीस करेगा। क्या करेगा, अट्ठासी सौ बीस। अब यहां से रेट आप निकाल सकते हैं, यानी कितना ज्यादा हो रहा है, कितना बढ़ रहा है, तो चार सौ इकतालीस, यानी चार सौ इकतालीस रुपया जो है वह ब्याज है। किसका ब्याज है, है ना, पिछला मिश्रधन का अट्ठासी सौ का एक साल में, नहीं अट्ठासी सौ बीस का एक साल में। चलिए यहां से 20 बार में, 20 से 5 बार में रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना हो गया आपका, 5% हो गया, 5% हो गया। अब देखिए 2 वर्ष का मिश्रण दिया, 3 वर्ष का, अब 2 साल का मल्टीप्लाइंग फैक्टर निकाल लीजिए। जी हाँ, 5% रेट है, सोचने वाला बात है, समझिए, 5% रेट है, 2 साल का निकाल लेते हैं या फिर 3 साल का आप निकाल लीजिए, 3 साल का भी आपको अमाउंट मालूम है। चलिए तो 5% का मतलब क्या हुआ, पांच बटा सौ यानी एक बटा बीस। चलिए बीस इक्कीस, बीस इक्कीस, ध्यान दीजिएगा बीस इक्कीस, यही तो है 2 साल के प्रिंसिपल और अमाउंट के बीच का रेशियो। क्या हो गया, 400 अनुपात 441 2 साल का। अच्छा आपको 2 साल का मिश्रण कितना दे रखा है, यह दे रखा 8820, जो यूनिट के तौर पर कितना 441 यूनिट है, नहीं प्रिंसिपल पूछा यूनिट कितना 400, यही 400 यूनिट का मान बताना है। इसको 20 बार में काट लीजिए, आपका रिजल्ट कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा 8000 रुपया हो जाएगा। कितना मेरे भाई, 8000, जी हाँ 8000 रुपया हो जाएगा। कौन सा उत्तर करोगे आप, ऑप्शन नंबर ए जो है वो आपका बिल्कुल ही राइट जवाब हो जाएगा, 8000 रुपया। आपके पास एक दूसरा स्थिति भी था, 3 साल का भी मिश्रण मालूम था, तो 3 साल का भी मल्टीप्लाइंग फैक्टर आप निकाल करके प्रश्न को सुविधापूर्वक कंपेयर करके बना सकते थे। चलिए अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। क्या कहता है सुनिए, कहता है कोई धनराशि चक्रवृद्धि ब्याज दर पर 2 वर्षों में 8820 जबकि 4 वर्षों में, देखिए यहां पर आप एक बात को समझो, कहने का मतलब 2 वर्ष में 8820 है ना, और 4 वर्ष में जो है वह 12005 रुपया हो जाता है। यहाँ डिफरेंस 2 साल का है, तो इससे 2 साल का आपका निकल के आएगा, क्या निकल के आएगा, इससे जो है आपका 2 साल का निकल करके आएगा, है ना, क्या 2 साल का निकल करके आएगा आपका, 2 साल का मल्टीप्लाइंग फैक्टर। तो ऐसे बना सकते हैं, लेकिन इसको हम एक प्रोसेस दिखाना चाहते हैं और यहां पर प्रश्न पूछने का लॉजिक को समझाना चाहते हैं कि इस प्रकार का सवाल आपके एग्जाम में कई बार पूछा गया, कैसे उसको प्रोसेस से ही सुविधापूर्वक डील कर लेंगे, इससे आसान हो जाएगा, रेट निकालने से आसान हो जाएगा। देखिए एक बात समझिए, अच्छा प्रिंसिपल को पी मान लेते हैं, रेट को आर मान लेते हैं, 4 साल का मिश्रण 2 साल का मिश्रण आपको दिया है। अच्छा 4 साल का मिश्रण को क्या लिखोगे, तो P इंटू वन प्लस, देखिए कितना आसान हो जाता है प्रश्न, P into one plus R बटा हंड्रेड पर पावर 4, यह कितना हो गया आपका, यह हो गया आपका 12,000 कितना 5, जी हाँ यह हो गया आपका 12,005। चलिए इसको कर लीजिए इक्वेशन नंबर क्या कर लीजिए फर्स्ट, और 2 साल का मिश्रण दिया है तो इसको लिखेंगे P into one plus R बट्टा हंड्रेड, है ना, अब पर पावर में 2 बराबर में कितना हो गया आपका, ये हो गया आपका 8800 कितना हो गया 20, ये हो गया इक्वेशन नंबर सेकंड। देखिए इसको प्रोसेस से हम क्यों ले जा रहे हैं, क्योंकि यह एग्जाम में पूछा जाने वाला, बार बार पूछा जाने वाला प्रश्न है और इसको सुविधापूर्वक आप ऐसे ही बना सकते हो। अब आप क्या करो, समीकरण 1 में 2 से डिवाइड कर लो। अच्छा 1 में 2 से डिवाइड करोगे, समझो बात को, तो पी से पी कट जाएगा, 4 पावर 2 पावर घट जाएगा, यानी आपको मिलेगा 1 प्लस are बट्टा हंड्रेड, अब पर पावर कितना मिलने वाला है 2। अच्छा बराबर में क्या हो जाएगा आपका, यह हो जाएगा 12,005 और बटा कितना हो जाएगा आपका, यह हो जाएगा आपका अट्ठासी सौ कितना हो जाएगा बीस। अब देखिए कितना आसान हो गया, यहीं से एक नियम निकल करके आ जाएगा, रूल निकल करके आ जाएगा, ट्रिक निकल करके आ जाएगा, जिससे आप इस प्रकार के सवाल को आसानी से बना सकते हैं। अब देखिए सीधा पावर दो का मान निकल चुका है, यहां प्रयोग कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर दो में। अच्छा पावर दो का मान कितना हो गया, ये हो गया बारह हजार पांच है ना, और बट्टा अट्ठासी सौ कितना हो गया आपका बीस है ना, बराबर में कितना हो जाएगा आपका अट्ठासी सौ बीस। देखिए इससे हम क्या साबित करना चाहते हैं, अब यहां से प्रिंसिपल बताइए कितना आसान हो गया, तो लिखेंगे प्रिंसिपल बराबर हो जाएगा आपका अट्ठासी सौ बीस है ना, और गुना अट्ठासी सौ बीस है ना, और बट्टा कितना हो गया, बट्टा हो गया आपका बारह हजार, यह कितना हो जाएगा आपका पांच। जी हाँ बारह हजार कितना हो गया आपका पांच। अब कैलकुलेट कर सकते हैं इसको, है ना, कैलकुलेट कर सकते हैं आप, बिल्कुल कैलकुलेट कर सकते हैं। पांच से काटिए ना, पांच दूना कितना हो गया आपका दस, पांच चौके बीस, जीरो, चौबीस सौ कितना हो गया आपका एक। जी हाँ चौबीस सौ एक हो गया आपका। अच्छा इसको काटिए तो कितना बार में, पांच से, पांच से कट जाएगा एक बार में। जी हाँ पांच से कट गया एक बार में। अच्छा पांच से एक बार में कटा, फिर देखिए तीन बचा, पांच सत्य कितना हो जाएगा आपका पैंतीस है ना, पांच छक्के तीस, सत्रह सौ कितना हो जाएगा आपका चौसठ, नहीं सत्रह सौ कितना हो जाएगा आपका चौसठ। जी हाँ और <clears throat> सत्रह सौ चौसठ अभी और कट जाएगा यह, देखिए क्या कटता है, देख लीजिए चौबीस सौ एक है ना भाई, कितना बार में कट रहा है देखिए तो चार सौ इकतालीस, सत्रह सौ चौसठ, अगर आप देखोगे सत्रह सौ चौसठ आठ नौ बार में कटता है क्या, चार दो छह एक सात, नहीं नौ बार में इतना ही कट रहा है, चौबीस सौ एक, यह हो गया आपका सैतालीस, नहीं सत्ते उनचास, उनचास, आठ सौ इकतालीस, ग्यारह दूना बाईस, नहीं कट रहा है। चौबीस सौ एक अगर सत्रह सौ चौसठ अगर काटोगे आप कितना बार में कटेगा, चौसठ, इसको देख लीजिए और भी कट रहा हो, कटेगा जरूर कटेगा, तीन, तीन बार में इतना ही कट रहा है। चार सौ इकतालीस से अगर वो कट रहा है, इक्कीस, इक्कीस से भी नहीं, तो कितना बार में कटेगा, थोड़ा दिमाग लगाओ इस पे, कितना बार में मान कट रहा है ना, दिमाग लगा तुम लोग, थोड़ा सा दिमाग लगा तो थोड़ा हम पानी पी लेते हैं।
चलिए अब इसको थोड़ा आराम से काट लीजिएगा, कैलकुलेशन थोड़ा बड़ा है, यानी पूरा आप देखोगे ना, बतला देना चाहते हैं आपको कि अगर आप पूरा कैलकुलेशन को देखोगे तो ये चौसठ सौ अस्सी बार में पूरा कट जाएगा। कितना बार में? चौसठ सौ अस्सी बार में पूरा, जी हाँ चौसठ सौ अस्सी बार में। अतः इसका रिजल्ट हो जाएगा आपका चौसठ सौ अस्सी। क्या हो जाएगा? चौसठ सौ अस्सी रुपया हो जाएगा। थोड़ा कैलकुलेशन छोड़ दिए थोड़ा, है ना, अब क्योंकि आप अपने से इसको कैलकुलेट कर लीजिएगा, चौसठ सौ अस्सी ही आपका रिजल्ट आने वाला है। समझ रहे बात को? अब देखिए यहां से हम आपको क्या दर्शाना चाहते हैं, इस बात को समझिएगा। यहां से हम आपको यह दर्शाना चाहते हैं कि चला ध्यान देना एक बात का, कि जब भी समय दुगना का बात करें, यानी एक समय दूसरे समय का दुगना हो जाए, जैसे एक बार एक साल का चर्चा हो, एक बार दो साल का, एक बार दो साल का, एक बार चार साल का, एक बार तीन साल का, एक बार छह साल का, एक बार चार साल का, एक बार आठ साल का, तो वैसी स्थिति में आप आराम से देखिए यहां पर आप नोट करके लिखोगे, देखिए नोट करके दूसरा तरीका आपको बतला देते हैं, बिल्कुल इतना करने की आवश्यकता नहीं है। जब दूसरा समय दूसरा समय पहले समय का दुगना हो जाए या दुगना हो तो अमाउंट बराबर प्रिंसिपल बराबर प्रिंसिपल बराबर A one square by A two, बस इसको ध्यान रखोगे, A one square by A two. जब दूसरा समय पहले समय का दुगना हो, हम क्या बोले कि जो दो समय का जिक्र किया जाए उसमें एक समय दूसरे समय का दुगना हो, जैसे एक बार एक साल, एक बार दो साल, एक बार दो साल, एक बार चार साल, एक बार तीन साल, एक बार छह साल, जी हाँ दुगना हो, एक बार चार साल, एक बार आठ साल, तो ऐसे स्थिति में प्रिंसिपल बराबर A one square by A two. यहां भी आपको देखने के लिए यही मिला होगा, दो साल का चार साल का दिया था, तो रिजल्ट जो आपको मिल रहा है पहला मिश्रधन का होल स्क्वायर बटा दूसरा मिश्रधन, तो यहां से भी आप बना सकते हैं प्रिंसिपल पहला मिश्रधन कितना था, तो यह था अट्ठासी सौ बीस, जी हाँ, तो अट्ठासी सौ बीस गुना अट्ठासी सौ बीस और बटा दूसरा मिश्रधन कितना हो गया आपका, यह हो गया आपका बारह हजार कितना हो गया पांच। कैलकुलेट करने पर आपको कितना मिलेगा, तो यह मिल जाएगा आपको चौसठ सौ अस्सी रुपया। कितना, चौसठ सौ अस्सी रुपया, जी हाँ। तो आप ऐसे प्रश्न को बना सकते हैं, चौसठ सौ अस्सी, ऑप्शन नंबर सी जो है वो आपका बिल्कुल ही राइट आंसर है। क्या उत्तर हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर सी मेरे भाई, क्या उत्तर होगा, सी नंबर आपका राइट जवाब हो जाएगा। जी हाँ, सी नंबर आपका राइट जवाब होगा, कहीं से कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, बिल्कुल ही आसान सा बात है।
जब भी समय दुगना का बात करे तो ऐसे स्थिति में प्रिंसिपल बराबर A one square by A two, यानी पहला मिश्रधन का होल स्क्वायर बटा दूसरा मिश्रधन। और तेईस नंबर सवाल जो आपके स्क्रीन पर दिख रहा है, यह भी वैसी प्रकार का सवाल है, इसको भी आप सुविधापूर्वक वैसे ही बना लीजिए। एक कोई धन चक्रवृद्धि ब्याज दर पर तीन वर्षों में छियासठ सौ नब्बे एवं छह वर्षों में दस हजार पैंतीस। देखिए समय दुगना है, दूसरा समय पहले समय का दुगना, पहला तीन साल अगला छह साल, तो देखिए आपको तीन साल का मिश्रधन दिया, छह साल का मिश्रधन दिया, प्रिंसिपल चाहिए, क्या बोले, प्रिंसिपल बराबर A one square by A two, A one square by A two, बस इसी का प्रयोग करना है। अच्छा पहला मिश्रधन कितना है, तो छियासठ सौ नब्बे, जी हाँ, तो छियासठ सौ नब्बे गुना छियासठ सौ नब्बे, जी हाँ, और बटा कितना हो गया आपका, यह हो गया आपका दस हजार पैंतीस, कितना हो जाएगा आपका दस हजार पैंतीस, यही तो है। आप इसको सोल्व करोगे चौवालीस सौ साठ आएगा, कितना आएगा, चौवालीस सौ साठ रुपया आपका आंसर हो जाएगा। जी हाँ, कैलकुलेट कर लेना है, चौवालीस सौ साठ आपका राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा। क्या मेरे भाई, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि इस प्रकार का सवाल को आप आसानी से इसी फॉर्मेट से बनाने में आपको सुविधा हो। जब भी प्रिंसिपल पूछा जाए और दो स्थिति का आपको मिश्रण दिया जाए और उसमें एक समय दूसरे समय का दुगना हो जाए, तो ऐसे स्थिति में प्रिंसिपल बराबर A one square by A two, यानी पहला मिश्रण का होल स्क्वायर बटा क्या हो जाएगा आपका दूसरा मिश्रण। पिछले सवाल में भी यही आपको देखने के लिए मिला था, समय दुगना था, एक बार दो साल एक बार चार साल। हम सीधा बात बोल दिए, जब दूसरा समय पहले समय का दुगना हो तो प्रिंसिपल बराबर A one square by A two, यानी पहला मिश्रधन का होल स्क्वायर बटा दूसरा मिश्रधन। जी हाँ, चलिए, तो यह था आपका टॉपिक नंबर दो का तीन सवाल जिसको हमने क्लियर करवा दिया, यानी टॉपिक दो भी आपका समाप्त हो गया। नेक्स्ट क्लास में हम लोग चलेंगे टॉपिक नंबर तीन को देखेंगे और उसके आगे के सवालों को सीखेंगे। तब तक विदा लेते हैं, जय हिंद, जय भारत।